हर कोई में कोई ताकत होती है, कोई कमज़ोरी होती है, इसके लिए भाव सभी को देना चाहिए, क्योंकि मछली जल में रहती है, वो तो जंगल में दौड़ नहीं सकती और जंगल का राजा जंगल में राजा है तो वो पानी में राजा नहीं बन सकता। इसी तरह भाव सभी को देना चाहिए, क्योंकि समय का कोई भरोसा नहीं है, कद पलटी मार जाए। नमस्ते, मैं Sita Kumawat, Sitas cooking channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम राजस्थानी काचरे की चटनी बनाने का वीडियो देखेंगे, जो फटाफट बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना और आप इस चटनी को स्टोर करके भी रख सकते हो, पंद्रह से बीस दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हो, ख़राब नहीं होती है। और आप सफ़र में जाओ तो इसको लेके जा सकते हो, सब्ज़ी की जगह पे काम करती है ये और अच्छी लगती है, सब्ज़ी ख़राब हो जाती है और ये चटनी ख़राब नहीं होती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बनाने में भी टाइम नहीं लगता है, बिल्कुल फटाफट बन जाती है ये। चटनी बनाने के लिए मैंने सात आठ काचरे लिए, इसको अच्छे से धो के साफ़ करके इसका छिलका निकाल लेंगे। काचरे की आप सब्ज़ी भी बना सकते हो, इसका अचार भी बना सकते हो और इसको बड़े बड़े टुकड़े में एक काचरी का चार पांच टुकड़ा करके इसको सुखा के स्टोर भी कर सकते हो। सर्दी में इसकी चटनी बनाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है। ये सात आठ काचरे लिए मैंने अच्छे से छील के इसको मोटे मोटे टुकड़े में काट लेंगे। अभी एक मिक्सर का जार लेंगे और ये मिर्ची, अक्की मिर्ची है ये, इसको मैंने दो घंटे पहले भिगो दी थी। भिगो के अक्की मिर्ची से चटनी बनाती तो बहुत अच्छी लगती है खाने में और अच्छा टेस्ट भी आता है। और आज हम चटनी बनाएंगे पूरे अक्के मसाले से ही बनाएंगे, कोई भी पिसा हुआ मसाला नहीं लेंगे। एक हल्दी का टुकड़ा लिया है, एक अदरक का टुकड़ा लेंगे और अक्खा धनिया डालेंगे इसमें, पिसा हुआ मसाला कोई भी नहीं लेंगे। अक्खा मसाला पीस के बनाते तो चटनी बहुत अच्छी लगती है खाने में और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अभी थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से पीस लेंगे बारीक। ये देखो हमारी चटनी पीस के तैयार हो गई है। आप दरदरी रखना चाहो तो हल्की दरदरी भी रख सकते हो, बारीक पीसो तो बारीक भी पीस सकते हो। और ये चटनी को दूसरे बाउल में निकाल लेंगे पूरी को। और वही जार में वो काचरे लिए थे काट के वो डाल देंगे। और थोड़ा लहसुन लेंगे, लहसुन आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा ले सकते हो। और इसको भी पीस लेंगे बारीक। ये देखो काचरी और लहसुन अच्छे से पीस के तैयार हो गया है। अभी चलेंगे गैस के पास। और ये मिट्टी का बर्तन लिया है। हमारी दादी नानी तो पूरा काम मिट्टी के बर्तनों में ही करती थी। दूध गर्म करना, सब्जी बनाना, खाना बनाना सब मिट्टी के बर्तनों में ही करती थी। इसके लिए मैंने आज मिट्टी का बर्तन लिया है और उसमें तेल डालेंगे। आप घी में भी बनाओगे तो बहुत अच्छी लगती है। मैंने तेल लिया है, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से तेल डाल लेना। मैंने यहाँ पे दो बड़ी चम्मच लिए और तेल गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद में इसमें थोड़ा जीरा डालेंगे।
आधी छोटी चम्मच जीरा की डाल देंगे। और दो तेज़ पत्ते डालेंगे और सात आठ कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता आपके पास में हो तो डाल लेना, नहीं तो इसकी भी कर सकते हो। और अभी मिर्ची मसाला जो पीस के लिया था वो डाल देंगे इसमें। मसाला पूरा डालने के बाद में दो तीन मिनट तक इसको पकने देंगे। दो तीन मिनट के बाद में वो kachari और lasun पीस के लिया था वो भी डाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको सात से आठ मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। मिट्टी के बर्तन में हम kachari की चटनी बना रहे हैं, इसका टेस्ट ही अलग आएगा। आप भी एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लेना। और अभी kachari जो पीस के लिया था वो भी इसमें डाल के स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से डाल लेना, मैंने दो छोटी चम्मच लिए। और इसको अच्छे से मिक्स करके सात से आठ मिनट तक गैस के मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। अभी इसको ढक्कन लगा के अच्छे से पकाएंगे। गैस का फ्लेम एकदम मीडियम रखना है। Kachari की चटनी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और फटाफट बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छी लगती है। सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करोगे आप, चटनी खाना ही पसंद करोगे। इसी तरीके से बनाना आप भी। और आठ से दस मिनट हो गए हैं अभी। आठ से दस मिनट के बाद में देखेंगे कि चटनी बनी है कि नहीं। ये देखो कितनी अच्छी चटनी बनी है और कितना अच्छा कलर आया है इसका। ये देखो मसाला पीस के बनाते हैं तो चटनी बहुत अच्छी लगती है, खाने में बहुत टेस्ट आता है। और अभी आधी छोटी चम्मच इसमें गरम मसाला डालेंगे और आधी छोटी चम्मच आमचूर मसाला डालेंगे। आमचूर आप अपनी पसंद से डाल सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। आमचूर और गरम मसाला डालने से और भी टेस्टी हो जाएगी चटनी। और थोड़ा बारीक काट के हरा धनिया डालेंगे, हरे धनिया से और भी टेस्ट हो जाएगी चटनी। और दो मिनट के बाद में देखेंगे कि हमारी चटनी बन के तैयार है। ये देखो कितना अच्छा कलर आया है और कितनी अच्छी टेस्टी हमारी चटनी बन के तैयार हुई है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नए हो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी दबाना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। आपके एक लाइक कमेंट शेयर से हमें मोटिवेशन मिलता है और हमारा हौसला बढ़ता है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।